शिक्षा का महत्व मैंने बच्पन से ही देखा है मेरे माता पिता का मानना था कि ग्यान वो इन्वेस्मेंट है जिसका डिविडेंट यानि मुनाफ़ा जीवन के अंत तक मिलता रहता है बड़े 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 गुणी जनों सहितिकारों का हमारे घर में आना जाना हुआ करता था उन्हीं के बीच बैठ कर उनसे बहुत कुछ सीखने का मचे सवबागी भी प्राप्ट हुआ मैं समानता हूं कि एक सामान्य जिन्दगी जीने के लिए इनसान को रोटी कपड़ा और मकान के इलावा अगर किसी चीज़ की सबसे ज्यादा जरूरत होती है तो वो है शिक्षा एडूकेशन आपके पास आपके पास यदि धन है तो आप उसे गोल्ड में कनवर्ट कर सकते हैं धन हो या सोना दोनों के कम होने का या खो जाने का डर हो सकता है पर यही धन को अगर हम नॉलिज में कनवर्ट करते हैं तो वो कभी कम नहीं होगा और नहीं उसकी चोरी हो सकती है इसलिए मैं समझता हूं कि शिक्षा की प्रती जाग रुकता बढ़हने के लिए महिलाओं और बेटियों को शिक्षित करना यह बहुत ही आवश्चक है और इस अभियान में जी हाँ इस अभियान में मैं अपना योगदान देता रहता हूँ अब देखिए एक राजा ने कितने राजियों पर विजय प्राप्त की कौन कौन से शस्ट्रों का इस्तमाल किया कितने सैनिक थे यह शायद आपको याद नहोग पर जीरों की खोज किस ने की बल्व का विश्वार किस ने किया राश्गान किस ने लिखा उतेलो मेकबेथ की रचना किस ने की यह आपको जरूर याद रहेगा इतिहास इतिहास गवा है कि एक राजा अपनी शक्ति के बल पर केवल वही तक पूजा जाता है जहां तक उसका सामराज्य पहला होता है वह केवल अपनी प्रजा का प्रिय होता है पर अपने ज्यान की कीरती भैलाने वाले हलबर्ट आंस्टाइन विलियम शेक्सपियर रबिंदर नाट गोर सिर्फ अपनी जन्म भूमी में ही नहीं बलकि पूरे विश्व में पूजे जाते हैं संपूर्ण मानव जाती के लिए व इसलिए आप सबसे मेरा आगरे यही है कि सीखते रही है ग्यान का ध्यनी व्यक्ति हमेशा ही सम्मान और आदर योग्य होता है क्योंकि ग्यान वो कवच है वो शील्ड है जो आपकी जीवन में आने वाली कठनाईयों से आपकी रक्षा करेगा फिर किसी भी शस्त की आपको अब शक्ता नहीं होगी